So hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो मैं बहुत दिन से सोच रहा था कि इस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि देखो जो बिगनर्स रहते हैं या फिर जो भी आप एक्सपर्ट भी हो ना, तो इतना गलती आप लोग करते हो, बार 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 वही चीज़ रिपीटेड करते रहते हो। मैं हमेशा आप लोग को सजेस्ट करता हूँ, जितना भी मोटिवेट करूँ जो भी करूँ, बट वही गलती आप फिर से भी वही करने जाते हो, क्योंकि आपने प्रीवियसली बहुत लॉस करके बैठे हुए, इतना लॉस करके रखे हो, अभी क्या है कि आप लोग चाहते हो एक ही दिन में लॉस को अपना रिकवरी करवाने के लिए, ठीक है। तो आज के जो टॉपिक होने वाला है New trader वर्सेस मैं रिच trader के बारे में बताऊंगा। एक बुक भी है, जो चीज़ मैंने इस बुक से सीखा है वो चीज़ मैं आप लोग को एक्चुअली देखो बुक रीड क्या करो, मैं आप लोग को सजेस्ट करूंगा कुछ बुक और रीड क्या करो। बुक से आपका साइकोलॉजी चेंज होता है, क्योंकि जब आप बुक रीड करते हो ना, एक तो आपका पेशेंस वहाँ पे जनरेट होता है। नॉर्मली लोग क्या होता है बुक रीड नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनके पास पेशेंस नहीं होता, उनको मतलब कुछ भी क्विकली चाहिए, क्विक मनी चाहिए, ठीक है। तो जो चीज़ रियल मतलब क्या है कि बंदे मतलब रियल मार्केट में आप लोग करते हो, ठीक है। देखो मैंने यहाँ पे एक ट्रेड प्लेस किया, जस्ट मैं इसलिए प्लेस किया, बैकग्राउंड में ये चलते रहेगा, ठीक है। बहुत लोग बोलते हैं कि भाई आप बैलेंस क्यों हाइड करते हो। देखो बैलेंस हाइड करना कोई मतलब बड़ी बात नहीं है, मैं शो करवा सकता हूँ, बट जो चीज़ें इससे क्या होता है ना, लोगों के ऊपर एक मतलब गलत इन्फ्लुएंस आता है कि बड़े अकाउंट दिखाता है, बड़े प्रॉफिट करता है। भाई देखो मेरे प्रॉफिट से आपका कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। आप लोग देखते हो मैं पचास हज़ार फिफ्टी थाउजेंड का ट्रेड लेता हूँ, सिक्सटी थाउजेंड का ट्रेड लेता हूँ, बट उससे आपका कोई भी लेन देन नहीं होना चाहिए। आप अपने कैपिटल के हिसाब से, अपने हिसाब से आपको डिसाइड करना है। मेरे बैलेंस देखने के लिए तो आप मेरे वीडियो पे नहीं आते हो ना, आपको ट्रेड कुछ भी सीखना है तभी जाके आते हो। चलो ठीक है, मैं अपना जो है बैलेंस मैं आप लोग को शो ही करवा देता हूँ, जो भी आपका क्वेरीज है वो हट जाएगा, ठीक है। तो देखो रिस्क मैनेजमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर करता है, तो इसके बारे में हम लोग डिटेल बात करेंगे। New trader क्या गलती करते हैं और रिच trader का साइकोलॉजी क्या होता है उसके बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं, ठीक है। जब New trader मार्केट में एंटर होते हैं ना, तो वो लोग क्या सोचते हैं कि ये क्विक मनी है, मैं ओवरनाइट यहाँ पे जैकपॉट गेन कर लूँगा और यहाँ पे प्रॉफिट कर लूँगा। कभी भी वो क्या होता है ना, हमेशा अनरियलिस्टिक होते हैं। बट जो रिच trader होते हैं, जो professional trader होते हैं, वो लोग क्या होते हैं, रियलिस्टिक होते हैं। वो लोग हमेशा ट्रेडिंग को एज ए मतलब क्या है कि बिजनेस जैसा वो लोग लेते हैं, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस को हमेशा एक्सेप्ट करते हैं, जो चीज़ मैं आपको हमेशा बोलता हूँ और मैं खुद भी ये चीज़ को करता हूँ। मैंने बहुत सारे बुक्स वगैरह रीड किया हुआ है, मैं बुक सजेस्ट करूँगा आप लोग को चीज़, इसका ई बुक वगैरह भी मैं आप लोग को प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। जब एक New trader मतलब मार्केट में आता है ना, वो क्या करता है, जैसे कि आप हमें फॉलो करते हो, बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर को देखते हो या फिर मतलब ऐसे बहुत सारे गुरुज को आप फॉलो करते हो, उनको देखते हो कि ये बंदा अगर कर सकता मैं क्यों नहीं कर सकता हूँ। सिंपली आप लोग सोचते हो बहुत ईजी है, बस मतलब क्या है कि यूजर नेम पासवर्ड डाला, अकाउंट वेरीफाई किया, अमाउंट डाल के फिर बस आप बाय सेल करो, प्रॉफिट हो गया। भाई अगर इतना ही ईजी होता तो इंडिया में इतना सारे लोग हैं, ठीक है। तो हर कोई तो अपना घर में एक एक पीसी लेके बैठ जाता, बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं, कहीं पे काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों लोग दो सौ ढाई सौ के लिए अब दिन भर जाके किसी धूप में यह में जाके मतलब इतना मेहनत करते हैं? अगर इतना ही ईजी होता हर कोई बैठ के यहाँ पे करता, बट एक पीसी खरीद लो, बस बैठो, बाई सेल करो, प्रॉफिट गेन करो, हो गया, ठीक है। इतना ईजी है नहीं भाई, मतलब बहुत सारे लोगों का मतलब लाइफ को इसने स्पॉइल कर चुका है, ठीक है। और मैं आपको यहाँ पे डिमोरल डाउन नहीं करूँगा, आपका जो मोरल को डाउन नहीं करूँगा, बट जो चीज़ है आपको you should focus on the process not in the profit. आप प्रॉफिट के बारे में मत सोचो, आप साइकोलॉजी के बारे में सोचो। अगर आप साइकोलॉजी के बारे में सोचोगे प्रॉफिट ऑटोमेटिकली आएगा, बट अगर आप प्रॉफिट के बारे में सोचते रहोगे सोचते रहोगे तो क्या होगा ना, आप गैम्बलिंग करने लग जाओगे। जितना भी प्रॉफिट होगा आप उससे खुश नहीं हो पाओगे। आप क्या करोगे, और ज़्यादा और ज़्यादा प्रॉफिट करने के चक्कर में हर टाइम अपने अकाउंट को बूस्ट करने के लिए कोशिश करोगे। सुबह उठ के बस सुबह उठा, माइंड में एक ही चीज़ चलता रहेगा, मैं कैसे अपना डिवाइस को बूटिंग करूँ, ऑन करके बस अपना ट्रेड स्टार्ट कर दूँ और अपना अमाउंट को आज ही मैं डबल कर दूँ, ट्रिपल कर दूँ, ठीक है। बट जब रिच trader की बात आता है, वो लोग कंसिस्टेंसी पे बिलीव करते हैं और लिमिटेड ट्रेड करते हैं बट प्रॉफिट में एंड अप करते हैं, ठीक है। बस वैसे ही अगर आप थिंकिंग रखोगे, प्रोफेशनली टाइप का मतलब सोचोगे कि एक प्रॉपर माइंडसेट लेके आप आओगे मार्केट में, प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करोगे, एक प्लानिंग आपका रहेगा कि मुझे डेली के इतना प्रॉफिट करना है, वो टारगेट अचीव होने के बाद या फिर इतना लॉस करना है, उतना लॉस होने के बाद आपको मार्केट से एग्जिट मारना है। बट आप लोग बिगनर्स लोग क्या करते हो ना, अगर लॉस होता है आप बैलेंस डालते जाते हो डालते जाते हो और जितना बैलेंस रहता है पूरा खाली करके बैठ जाते हो, ठीक है। देखो मैंने यहाँ पे एक ट्रेड प्लेस किया और देखो रिवर्सल होने का था, आप देख रहे हो ये लॉस हो रहा है, मुझे यहाँ पे पैनिक नहीं होना है, मुझे इसको रिकवरी करना है, ठीक है। तो रिकवरी कैसे करना है, तो मुझे देखना है कहाँ पे क्या लेवल है। अगर आप देखोगे नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल मेरा यहाँ पे है, ठीक है। तो देखो प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट अगर रहेगा आप भी कर सकते हो। तो मैं वेट करूँगा एटलीस्ट दिस लेवल जाने तक, उसके बाद हम लोग डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए मार्टिंगल से फॉलो कर सकते हैं। बट मुझे यहाँ पे ही एक रेजिस्टेंस लेवल था, उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए प्लेस किया था, ठीक है। ये बैकग्राउंड में चलता रहेगा, इग्नोर करो इसको, ठीक है। आज हमारा जो टॉपिक है new trader versus rich trader के बारे में, उस चीज़ में आपको बताऊंगा रियलिटी क्या होता है, ठीक है। देखो जब आप पहले कभी जॉब करते थे या फिर अभी कर रहे हो, तो आप लोग क्या करते थे कि आठ घंटा नाइन टू फाइव या फिर जो भी आप जॉब करते हो, उसके बाद आप लोग एक्स्ट्रा कैश अर्न करने के लिए आप लोग क्या करते थे, देखो ये नीचे आ जा रहा है, मैं यहाँ पे क्या करूँगा, थोड़ा वेट करूँगा और एक कैंडल के लिए, ठीक है। तो आप लोग एक्स्ट्रा कैश कमाने के लिए आप लोग क्या करते थे, नहीं मतलब नॉट बाउंड दैट हर कोई कर रहा होगा, ठीक है। कुछ ऐसे लोग होंगे जो मतलब जैसे कुछ पार्ट टाइम जॉब्स वगैरह रहता है डिलीवरी बॉय का या फिर ऐसे कुछ लोग करते होंगे, ठीक है। बट वहाँ पे जो मेहनत लगता था आपका नौ घंटा काम करने के बाद फिर भी आप पेशेंस के साथ अगर ऐसे पार्ट टाइम काम कर सकते थे। अभी आप लोग क्या कर रहे हैं ना, लॉकडाउन में किसी जॉब चले गए हैं या फिर कुछ भी हो, घर में बैठ कर लोग ट्रेडिंग से अर्न करना चाहते हो, ठीक है। आप रियलिटी जब आप सोचोगे, आप जॉब जब करते तो मतलब आपको मंथली सैलरी कितना मिलता था पर डे, आपको ज़्यादा से ज़्यादा ना फाइव हंड्रेड, वन थाउजेंड ऐसे, नहीं तो टू थाउजेंड आपको मिलता होगा, ठीक है। बट अगर आप एक रियलिटी आप सोचो, अगर दिन भर आप बैठे रहोगे पेशेंस के साथ, अगर आप ट्रेड लोगे, अब दिन में क्या दो हज़ार आप अर्न नहीं कर सकते हो? इजीली कर सकते हो। बट आप लोग का साइकोलॉजी में ये चीज़ बैठ गया है कि हाँ मुझे एक ही दिन में मुझे इतना प्रॉफिट करना, उतना प्रॉफिट करना। और आप लोग क्या करते हो, महीना भर का प्रॉफिट जो है अगर एक दिन लॉस होता है उस लॉस पे पूरा अमाउंट आपका चला जाता है, बिकॉज ऑफ आपके पास कोई प्रॉपर प्लानिंग नहीं है, प्रॉपर माइंडसेट नहीं है, प्रॉपर ट्रेडिंग प्लान नहीं है, इसीलिए आप ये चीज़ गलती करते हो। बट जब कोई एक professional trader होता है, रिच trader होता है, वो हमेशा क्या सोचता है, मार्केट को एज ए मशीन जैसा सोचता है, ठीक है। अगर आपको इमोशंस लाना है देन अपने फैमिलीज के लिए लाओ, अपने मतलब मम्मी के लिए लाओ, पापा के लिए लाओ, बट जो चीज़ है ना, आपको एक मशीन के लिए कभी भी इमोशन नहीं लाना है। आपको हमेशा जो ट्रेड करना है, आपको पता है कि जो शेयर मार्केट एक मशीन है जो ऑपरेट होता है आपका, मतलब एक इम्पेशेंट से मनी को ट्रांसफ़र करता है फ्रॉम इम्पेशेंट टू पेशेंट, ठीक है। कुछ लोग लॉस करते हैं क्योंकि New trader जो रहते हैं उनके पास मतलब वो इम्पेशेंट होते हैं तो लॉस करते हैं, उसी अमाउंट को फिर जो जिनके पास पेशेंट रहता है, जो पेशेंस के साथ ट्रेड करते हैं, जो professional trader होते हैं, उनके पास वो अमाउंट कन्वर्ट होके जाता है। वो एक जस्ट एक मशीन है, जो जस्ट एक प्लेटफॉर्म है जहां आप ये चीज़ कर सकते हो, ठीक है। बट उसके लिए आपको इमोशंस क्यों लाना है, समझ रहे हो ना। आपको प्रॉपरली ट्रेड करना है, प्रॉपर नॉलेज के साथ आपको ट्रेड करना है, ठीक है। तो इसीलिए जो professional trader होते हैं वो लोग क्या करते हैं, एक रियलिटी सोचते हैं कि भाई हमें मतलब कंसिस्टेंट प्रॉफिट करना, लॉन्ग टर्म के लिए मार्केट में स्टैंड अप करना है, ठीक है। तो उनके लिए क्या होता है, एक प्रॉपर प्लानिंग रहता है कि मुझे डेली बेसिस में इतना प्रॉफिट करना है, चलो मेरा ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट हो गया तो मैं एंड अप करता हूँ। उनके पास कैपिटल उतना रहता है, उसके हिसाब से वो ट्वेंटी परसेंट टारगेट रहते हैं। तो बट आपके पास कैपिटल कम रहेगा, आप दस परसेंट टारगेट लो, पाँच परसेंट टारगेट लो, आपके कैपिटल के हिसाब से आप ट्रेड लो, समझ रहे हो ना। आप ये मत सोचो कि आप एक ही दिन में अमाउंट को डबल कर लोगे, ट्रिपल कर लोगे, ये हो सकता है बट हर दिन ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, समझ रहे हो ना। तो इसीलिए आप जब आप सोचते हो कि किसी किसी के थ्रू आप इन्फ्लुएंस हो जाते हो, जैसे मैं सपोज आप यहाँ पे आप लोग को दिखा दूंगा कि हाँ मैं यहाँ पे तीन लाख का ट्रेड ले लिया, विन हो गया, ठीक है। बट आप वहाँ पे क्या करोगे, कहीं से लोन ले लोगे, पाँच लाख डिपॉजिट कर लोगे, फिर मेरे जैसा आप यहाँ पे आके तीन लाख का ट्रेड ले लोगे, फिर लॉस कर लोगे। वो चीज़ मैं आप लोग को इन्फ्लुएंस नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए मेरे पास बैलेंस जब ज़्यादा रहता है, अभी अकाउंट में जब भी बैलेंस ज़्यादा रहता है तो मैं बैलेंस को हाइड करवा देता हूँ, ताकि लोगों के ऊपर वो इन्फ्लुएंस ना आए, उनके ऊपर कोई बैड इफेक्ट ना पड़े, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे देखो मेरा सेवेंटी थाउजेंड का लॉस हुआ था, मैं उसको रिकवर करके आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो बाकी जो रहा देखो, व्हेन आपका जब भी अकाउंट आपका क्या होता है लॉस हो जाता है, आप लोग इतना पैनिक हो जाते हो, आप मतलब वहाँ पे आपको पैनिक नहीं होना। जब आप जैसे आप लॉस में पैनिक होते हो ना, उसी टाइप का प्रॉफिट में भी आप हैप्पी होते हो, बट इतना ज़्यादा ओवर एक्साइटेड नहीं होना है, दोनों डेंजरियस है। जब आप लॉस करते हो तब भी अगर आप ओवर पैनिक होते हो तब भी आप गलत डिसीजन लोगे, गलत डिसीजन में आप गलती करोगे। जब आप प्रॉफिट करते हो तब भी आपको ओवर एक्साइटमेंट नहीं लाना है, जिसके थ्रू आप गलत डिसीजन लेके फिर लॉस करोगे, ठीक है। इसीलिए आपको हमेशा क्या है कि माइंड को एक प्रॉपर साइकोलॉजी के साथ आपको काम करना होगा। आपका साइकोलॉजी डेवलप होगा जब आप बुक्स रीड करोगे। बाकी सब बहुत कुछ है, बहुत कुछ है जो मैंने मैंने मतलब ऑलमोस्ट दस से बारह बुक ऑलरेडी मैंने रीड किया हुआ है। सब चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। उससे क्या होता है कि आपका एक माइंड में साइकोलॉजी डेवलप होता है, आपके मन में एक पेशेंस आता है, पेशेंस क्रिएट होता है। क्योंकि देखो जब आप ट्रेड करते हो ना, मैं आपको बोल सकता हूँ नाइन्टी नाइन परसेंट ऐसे trader हैं जो क्या है कि कैंडल को देख के अपने पेशेंस को रोक नहीं सकते। वो लोग चाहते हैं हर एक कैंडल पर ट्रेड लेने के लिए, जो कभी भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। बट हम लोग क्या करते हैं, वेट करते हैं प्रॉपर लेवल तक आने तक, रिवर्सल के लिए वेट करते हैं, या फिर जहाँ पे कंटिन्यूएशन रहना अगर ब्रेकआउट के लिए वेट करते हैं, तभी जाके हम लोग वहाँ पे ट्रेड प्लेस करते हैं। तो आपको प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट हमेशा फॉलो करना है, तभी जाके आप भी प्रॉफिट कर सकते हो, ठीक है। तो रिस्क मैनेजमेंट के साथ साइकोलॉजी, साइकोलॉजी के लिए आपको बुक्स रीड करना होगा, ठीक है। तब आप जाके मतलब एक वे है, ऐसा नहीं मैं आपको बोल रहा हूँ कंपलसरी है, और भी बहुत सारे हो सकते हैं, बट मेरा जो साइकोलॉजी डेवलप हुआ है बुक्स रीड से हुआ है। उससे मैं डेली के ऑलमोस्ट फिफ्टी पेज के आसपास बुक रीड करता हूँ। उससे क्या होता है कि आपका एक पेशेंस दो घंटा ढाई घंटा बुक रीडिंग में अगर आप देते हो ना, तो साइकोलॉजिकली डेवलप होता है। और ऐसा नहीं कि आप कहीं पे भी कुछ भी जाके बुक रीड करने लग जाओगे। ट्रेडिंग रिलेटेड बहुत सारे बुक है जो बिगनर्स के लिए, बिगनर्स का साइकोलॉजी डेवलप करने, करने के लिए जो बेस्ट बुक है मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। आप एक सिंपली एक गूगल पे भी सर्च कर लेना new traders, new trader versus rich trader करके, उसका ई बुक आपको आई थिंक मिल जाएगा पीडीएफ फाइल। तो उससे जाके आप मतलब रीड करो, उससे बहुत कुछ वहाँ पे आपको सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग क्या करते हो ना, जब New trader मार्केट में आते हैं तो आप लोग कुछ भी मतलब वहाँ पे मतलब रिस्क मैनेजमेंट नहीं रहता है। आप सोचते हो कि बहुत इजी है और मैं ऐसे ट्रेड ले लूँगा, फिफ्टी परसेंट अमाउंट रिस्क ले लूँगा, हंड्रेड परसेंट ले लूँगा, तो मेरा जो है लाइफ चेंज हो जाएगा, मैं अपने लाइफस्टाइल को अच्छे से मतलब ग्रो कर पाऊँगा, इंक्रीज कर पाऊँगा, अपने लाइफस्टाइल को चेंज कर पाऊँगा। बट जब वो लोग फिफ्टी परसेंट अपना अकाउंट ब्लोन करके बैठ जाते हैं ना, तो मतलब क्या कि अपने कैपिटल का जब फिफ्टी परसेंट लॉस हो जाता है, इतना पैनिक हो जाते हैं, सोचते हैं कि और मैं फिफ्टी परसेंट रिकवरी करने के लिए मेरे पास जितना बैलेंस है पूरा अमाउंट का ट्रेड ले लूँगा और वो मैं अमाउंट को मेरा कवर करके मैं लॉस ये मतलब कवर हो जाऊँगा। इसलिए मैं आपको स्टार्टिंग से मैं बोलता हूँ छोटा अमाउंट का रिस्क लिया करो, पाँच परसेंट दस परसेंट रिस्क लिया करो, तो उससे क्या होगा कि आपका कैपिटल जो रहेगा ना बैलेंस का, तो आप क्या कर सकते हो, आप आराम से लॉस को रिकवरी कर सकते हो। बट अगर आप सोचते हो कि मतलब ऐसे कहीं से अगर आप लॉस कर बैठते हो इतना, मतलब क्या होता है कि हमेशा बंदे का मन में एक मतलब ये जनरेट होता है कि हाँ मैं रिकवर कर लूँगा, मेरे ऊपर इतना कॉन्फिडेंस है मैं कर लूँगा। उस कॉन्फिडेंस में वो लोग क्या करते हैं, प्रॉफिट के बारे में ही सोच के आके कहीं से अरेंज करके कहीं से लोन वगैरह लेके आके अमाउंट को आप डिपॉजिट करते हो, खुद से आप ट्रेड करते हो। आप सोचते हो कि आज मैं लॉस रिकवरी कर लूँगा। मैंने देखा है बंदे को सौ डॉलर से तीन हज़ार डॉलर तक भी मैंने करके देखा और मैंने खुद भी किया हुआ है। बट आप लोग का और मेरे बीच में क्या डिफरेंस रहता है, मैं करता भी हूँ तो पहले अपने प्रॉफिट बुक करता हूँ। आप लोग क्या करते हो, अमाउंट तो ग्रो कर लेते हो, उसके बाद आप सोचते हो कि मैं और डबल कर लूँगा, ट्रिपल कर लूँगा। इस चक्कर में आप क्या होता है कि एक ऐसा सिचुएशन आता है, लॉस हो जाता है। फिर आप अमाउंट को दस गुना कर लेते हो, फिर लॉस हो जाता है, फिर दस गुना कर लेते हो, ऐसे तीन चार स्टेप में आपका अकाउंट पूरा साफ हो जाता है, ठीक है। तो इसीलिए आपको क्या करना, हमेशा जब भी आप ट्रेड ले रहे हो, जो भी कुछ भी कर रहे हो आप, एक सेकेंड, तो बस वही है। तो इसलिए क्या है कि मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि देखो आ, मतलब क्या है कि अगर आप प्रॉपरली प्लानिंग के साथ अगर आप ट्रेड करोगे तो आप अच्छा खासा प्रॉफिट कर ही सकते हो। बट आप लोग क्या करते हो, इतना मतलब क्या है कि लॉस कर बैठते हो पहले से, तो आपके दिमाग में एक चीज़ हमेशा रहता है कि मुझे प्रॉफिट करना, लॉस रिकवरी करना, लॉस रिकवरी करना, ठीक है, ठीक है। तो बट जो चीज़ है आप भूल जाते हो कि प्रीवियसली आप कितना गलती किए हो, ठीक है। जो आप गलती किए हो वो चीज़ अगर आप रिपीटेडली करते जा रहे हो, दैट मीन्स फॉल्ट आपके अंदर है, आपको खुद को सुधारना होगा। क्योंकि देखो आप सेम चीज़ पहले भी रिपीट करके आ रहे हो, पहले भी एक गलती करके आ रहे हो, अगर इतना कुछ गाइडेंस के बाद भी अगर वही चीज़ अगर आप मतलब करते हो, गलती करते हो, तो फिर मतलब आपको कोई कुछ भी नहीं कर सकता यहाँ पे, ठीक है। देखो मैंने यहाँ पे सेवेंटी थाउजेंड का लॉस किया, मेरे पास कैपिटल बैलेंस अच्छा था, मैं परफेक्ट पॉइंट पे ट्रेड लिया था, वन स्टेप मार्टिंगल मैंने फॉलो किया और अच्छा खासा प्रॉफिट मैंने बुक किया, ठीक है। तो मैं आपको आज के जो मतलब सेशन के बारे में ही बता रहा हूँ, जो फ्री वीआईपी ग्रुप में मैंने सिग्नल दिया, पहले दो ट्रेड अपना लॉस हो गया मार्टिंगल से, ठीक है। लोग पैनिक हो गए, बंदे क्या करने लगे, दस डॉलर का बैलेंस है, दस डॉलर का आप ट्रेड लेने लग जाते हो, ठीक है। बट जो चीज़ है आपको ये चीज़ समझना चाहिए, आज ओटीसी मार्केट है, ओटीसी मार्केट चलता ही है ब्रोकर प्रॉफिट करने के लिए, ठीक है। बट आप क्या सोचते हो कि मेरे ऊपर आप ब्लाइंडली ट्रस्ट करते हो और बड़े अमाउंट का ट्रेड लेते हो। देखो हंड्रेड परसेंट मार्केट में कोई भी नहीं है। हाँ लाइव मार्केट में आपको कोई गारंटी दे सकता है कि हाँ ये श्योर शॉट हो सकता है, बट जो चीज़ें ओटीसी मार्केट में कोई भी नहीं दे सकता। और आपको देखना मैक्सिमम बंदे कोई भी आपको ओटीसी मार्केट में सिग्नल नहीं देते हैं, क्योंकि उनको भी पता है कि ओटीसी मार्केट में लॉस ही होगा। बट जो चीज़ें देखो लॉस होता है। बट अगर आपके पास उतना एनालिसिस पावर है, उतना कुछ Strategy है, देन आप ओटीसी में भी प्रॉफिट कर सकते हो, जैसे आज के सेशन में हुआ। ठीक है, छः सिग्नल में से पाँच ट्रेड विन होने के बाद भी अगर आप प्रॉफिट नहीं कर पा रहे हो, देन खुद को रियलाइज़ करना चाहिए कि आप क्या गलती किए हो और फर्दर वो चीज़ गलती ना आप रिपीट ना करो। देन New trader क्या है कि जब आते हैं मार्केट में, वो लोग क्या सोचते हैं कि हाँ लॉजिकली वो लोग नहीं सोचते हैं। वो लोग सोचते हैं कि ट्रेडिंग इज ए मैथमेटिक्स, मैंने कैलकुलेट कर लिया कि मैंने दस डॉलर डिपॉजिट करूँगा, इसको दस से मैं कंपाउंडिंग करके अठारह कर लूँगा, अठारह से फिर थर्टी, थर्टी से फिर मैं फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव से हंड्रेड, मैं पाँच ट्रेड में अमाउंट को दस गुना कर लूँगा। ठीक है, दस डॉलर से सौ डॉलर बना लूँगा। ठीक है, बट इसके पीछे जो साइकोलॉजी है उसको आप मतलब नहीं समझते हो, जो रियलिस्टिक है उसको आप नहीं समझते हो। ठीक है, देखो अगर आपको ऐसे ही करना है देन आपको ट्रेड मत करो विदाउट नॉलेज। अगर आप यहाँ पे आके गैम्बलिंग करोगे, कंपाउंडिंग करने के लिए जाओगे, देखो कंपाउंडिंग करना इतना इजी नहीं है। जो professional trader रहते हैं, जिनको नॉलेज है, जो रिच trader रहते हैं, जो मतलब क्या कि इमोशनली वहाँ पे कनेक्ट नहीं होते हैं, वो साइकोलॉजिकली जाते हैं और स्किल के साथ जाते हैं। वहाँ पे आपको ये नहीं देखते हैं कि मैंने यहाँ पे डबल अमाउंट क्यों किया। आपने खुद मुझे भी देखा होगा, मैं क्या है कि साइकोलॉजिकली वहाँ पे नहीं, मतलब ये करके मैं अमाउंट को बड़ा अमाउंट ट्रेड लेता हूँ। ऐसा नहीं कि मैं वहाँ पे इमोशनली लेता हूँ कि मैंने दस डॉलर दस हज़ार का लॉस किया तो पचास हज़ार का मैंने इन्वेस्टमेंट कर दिया। मैं इमोशनली कनेक्ट नहीं होता हूँ, मैं वहाँ पे साइकोलॉजिकली जाता हूँ, लॉजिकली जाता हूँ, स्किल के साथ जाता हूँ कि हाँ मुझे पता है कि मार्केट यहाँ से अपवर्ड जाएगा, तो मुझे वहाँ पे कॉन्फिडेंस है, तभी जाके मैं वहाँ पे बड़े अमाउंट का ट्रेड लेता हूँ। देखो ये वीडियो बनाने का रीज़न वही है, देखो जिनको सीखना है वो सीखेंगे, जो बिगनर्स हैं उनके लिए ये चीज़ मैं देना चाहता हूँ। इस मतलब इतना तो मैं श्योर हूँ कि जो पाँच साल से आप ट्रेड कर रहे हो ना, तभी ये चीज़ आप गलती कर रहे हो, कर रहे हो, कर रहे हो, लॉस करते जा रहे हो, करते जा रहे हो। अब क्यों लॉस कर रहे हो वो चीज़ तो आप फाइंड आउट करने के लिए कोशिश करो। अब दूसरे किसी को आके ब्लेम करने से पहले खुद के अंदर जो गलती है उसको सुधारने के लिए कोशिश करो, तब जाके आप कर पाओगे। ठीक है, आप ये मत सोचो कि एक मैथमेटिक्स है, मैंने कैलकुलेशन कर लिया कि हाँ मैंने इतना इजी है कर लूँगा, क्योंकि मैंने देखा है सामने वाला बंदे को करने के लिए। मैं उस जैसे मैंने हंड्रेड डॉलर से twenty thousand dollar, thirty thousand dollar तक मैंने रीच भी किया था। ठीक है, आप लोग खुद देखे हो अकाउंट को ग्रो होने के लिए। बट जो चीज़ें अगर आप करने चाहोगे नहीं हो सकता है, तो आपको क्या है कि अपने हिसाब से एक टारगेट रखना होगा। हाँ मैं सौ डॉलर से एक महीना में एक हज़ार डॉलर करूँगा। ठीक है, ऐसे अगर माइंडसेट लेके चलोगे, लॉन्ग टाइम माइंडसेट लेके चलोगे, देन अपना टारगेट को आप अचीव करते जाओगे। और स्टार्टिंग में ही आपको टारगेट को बड़ा नहीं रखना है, आपको एक लेवल सेट करना है। मुझे सौ डॉलर से दो सौ डॉलर करना है तीन दिन में या फिर सात दिन में। टारगेट देखना आप अचीव करते जाओगे। बट एक टारगेट जब आप अचीव अचीव करोगे ना, उसके बाद आपको क्या करना, खुद के लिए कुछ करना है। ठीक है, मतलब जैसे कि आप सोच लो कि मैं सौ डॉलर से दो सौ डॉलर कर लूँगा, तीन सौ डॉलर कर लूँगा, वहाँ से मैं फिफ्टी डॉलर का या फिर कुछ भी अमाउंट निकाल के अपने फैमिली मेम्बर्स को दे दूंगा या फिर अपने लिए कुछ चीज़ परचेज करूँगा। उससे क्या होता है कि आपका एक टारगेट गोल रहता है कि मुझे ये गोल अचीव करना है, और गोल जब अचीव कर लेते हो ना तो मन के अंदर क्या होता है कि कॉन्फिडेंस लेवल क्रिएट होता है। जब कॉन्फिडेंस क्रिएट होता है तो आप आगे भी मतलब क्या है कि आपके मन में एक चीज़ जनरेट हो जाता है कॉन्फिडेंसली कि हाँ मैं आगे भी कर सकता हूँ। आप स्टेप स्टेप वाइज अगर आप जाओगे देन आपका टारगेट जो है वो बढ़ता जाएगा और आप अपने जो है लाइफ के जो गोल्स है ना उसको अचीव करते जाओगे और आपको पता भी नहीं चलेगा आप अपना लॉस को रिकवरी करते जाओगे। बट अगर आप लॉस रिकवरी करने के लिए मार्केट में आते हो तो आप हमेशा प्रॉफिट देखते हो, लॉस नहीं देखते हो। लॉस को आप झेल ही नहीं सकते हो, ठीक है। आप जब लॉस को झेल नहीं पाओगे देन आप लॉस ही लॉस करोगे, ठीक है। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ जो आपने गलती किया है उसको आप साइड करो, दिमाग में वो चीज़ मत रखो कि मैंने दस लाख लॉस किया, बीस लाख लॉस किया, वो साइड कर दो। आप अभी ट्रेडिंग सीखने के लिए कोशिश करो, प्रोसेस क्या है, साइकोलॉजी क्या है, वो चीज़ सीखने के लिए कोशिश करो, रेदर देन आप प्रॉफिट क्या कैसे बुक करते हैं वो देखो, ठीक है। प्रॉफिट तो ऑटोमेटिकली आ जाएगा जब आपके पास नॉलेज रहेगा, जब आपके पास साइकोलॉजिकली आप स्ट्रांग रहोगे, प्रॉपर ट्रेडिंग प्लान रहेगा, प्रॉपर माइंडसेट के साथ आप ट्रेड करोगे तो आपके ऑटोमेटिकली वहाँ पे आ जाएगा, मतलब प्रॉफिट ऑटोमेटिकली आ जाएगा। जब आप प्रॉफिट देखने जाओगे तो हमेशा you will act as a gambler, जो चीज़ करते हैं। और ये गलती हर किसी से होता है, मैंने भी स्टार्टिंग में करता था, ठीक है। बट जो चीज़ है गलती से ही आदमी सीखने को मिलता है, ठीक है। अगर आप वो गलती करने के बाद भी अगर आप अभी तक आपने नहीं सीखा है देन कोई कुछ नहीं कर सकता। इतना बार आप वही सेम चीज़ रिपीट करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, ठीक है। ये वीडियो बनाने का मकसद वही है कि देखो जो न्यू बिगनर्स हैं, New traders हैं, उनको हमेशा क्या है कि प्रोसेस पे ध्यान देना होगा रेदर देन द प्रॉफिट, तभी जाके आप आगे प्रॉफिट बुक कर पाओगे। प्रोफेशनल बनने के लिए कोशिश करो, नॉट लाइक ए गैम्बलर, ठीक है। देखो पहले आप लोग को ट्रेडिंग कोई नहीं सिखाता था, इतना डीपली आपको नॉलेज कोई नहीं देता था, जो चीज़ मैं आप लोग को यहाँ पे फ्री में यूट्यूब में देते आ रहा हूँ, ठीक है। लोग आपको हमेशा इंडिकेटर के भरोसे में ट्रेड करवाते थे ताकि आप लोग लॉस करो और वो लोग प्रॉफिट करें। बट जो चीज़ है मैं आप लोग को रियल नॉलेज प्रोवाइड करता हूँ और मुझे बहुत प्राउड फील होता है जब आप लोग रिजल्ट शेयर करते हो, भाई मैंने आपके वीडियो देख के दस में से दस ट्रेड विन किया, दस में से नौ ट्रेड विन किया और मैं इस पर प्रैक्टिस कर रहा हूँ। और डेमो में करो, रियल पे करो, उसे मैटर नहीं है भाई, आप प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, ठीक है। जब तक आप प्रॉफिट नहीं करोगे और इसमें नहीं करोगे, जैसे मैंने आप लोग को बोला था आप डेमो में ट्रेड करो या रियल पे ट्रेड करो, that does not matter. But आप अगर वहाँ पे कम्प्लीटली इमोशंस के साथ अगर आप ट्रेड कर रहे हो देन आपको वहाँ पे फील करना होगा। जब भी आप डेमो में ट्रेड करो, trade like a real account. आप दस हज़ार डॉलर बैलेंस दे रहा है, दस हज़ार डॉलर बैलेंस को आप जानबूझ के वहाँ पे nine thousand nine hundred dollar loss कर लो। जब आपके पास वन हंड्रेड डॉलर बैलेंस रहेगा उससे आप अपना प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ ट्रेड करो, और प्रॉपर एनालिसिस के साथ आप ट्रेड करो, डेफिनेटली आपको भी रिजल्ट मिलने वाला है, ठीक है। बस वही है, ज़्यादा कुछ मैं वीडियो लंबा नहीं करूंगा, ऑलरेडी बहुत टाइम हो चुका है। और आज के वीडियो जस्ट एक मोटिवेशन के लिए मैं आप लोग को प्रोवाइड किया था कि जो चीज़ आप गलती कर रहे हो वो चीज़ मत करो। और मैं जो अभी आज जो आपको एक बुक सजेस्ट कर रहा हूँ, new trader versus rich trader एक बुक है, ई बुक है, उसको रीड करना, उससे आपका साइकोलॉजिकली बहुत स्ट्रांग होने वाला है डेफिनेटली। और जिनको रीड करना है वो करेंगे, जिनको नहीं करना है नहीं करेंगे। जो लोग बैलेंस देखने के लिए आते हैं वीडियो पे, देन वो अभी तक छोड़ के चले गए होंगे, ठीक है। अगर अभी तक आप वीडियो को देख रहे हो और आपके लिए थोड़ा भी अगर कुछ भी मोटिवेशन मिला है, कुछ भी नया सीखने को मिला है और आगे आप अपने सोच रहे हो कि लाइफ में वो चीज़ इंप्लीमेंट करने के लिए, देन डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। ऐसे ही आप लोग को वीडियो में प्रोवाइड करता रहूँगा। ट्रेडिंग के वीडियो तो आते रहेंगे, बट साइकोलॉजिकली आपको भी स्ट्रॉन्ग करना होगा, तभी जाके आप भी प्रॉफिट कर पाओगे। देखो नॉलेज एक एक चीज़ है, आप नॉलेज रहेगा तो किसी भी प्लेटफॉर्म में आप प्रॉफिट कर सकते हो, दैट डज नॉट मैटर है, आप quotex में ही कर सकते हो, ठीक है। बट ऐसे प्लेटफॉर्म के साथ आप ट्रेड करो जहाँ पे मैनिपुलेशन कम होता है रेदर देन अदर प्लेटफॉर्म के हिसाब से कंपेयर अगर आप करोगे, ठीक है। देखो ओटीसी मार्केट में हर एक प्लेटफॉर्म होता है, बट लाइव मार्केट में भी कुछ ऐसे ब्रोकर हैं जो आपको मैनिपुलेशन करवाते हैं, ठीक है। तो ऐसे प्लेटफॉर्म चुनो जहाँ पे आप लोग को मतलब प्रॉफिट कर पाओ और आप खुद रियलाइज करना। Olymptrade में आप जब ट्रेड करते थे कितना लॉस करते थे, आप quotex में अब जब आप ट्रेड करो कितना आपका एक्यूरेसी इंक्रीज हुआ होगा। इतना मैं आपको बोल रहा हूँ 99% trader का एक्यूरेसी इंक्रीज हुआ होगा, क्योंकि वहाँ पे जो लॉस करवाता था फ्लक्चुएशन करवा के लॉस करवाता था। बट यहाँ पे अगर आप प्रॉफिट कर रहे हो डेफिनेटली आपको यहाँ पे कंसिस्टेंस मतलब कंटिन्यू करना चाहिए। और अभी तक अगर आपका quotex अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे जाकर आप ज्वाइन हो सकते हो। एंड अभी भी अगर है अकाउंट, देन उस अकाउंट को आप मतलब विड्रॉल करके बैलेंस को अकाउंट डिलीट करके न्यू अकाउंट भी क्रिएट कर सकते हो मेरे लिंक के थ्रू। तो मैं आपको मेरे वीआईपी ग्रुप में मैं ऐड कर दूंगा, जहां पे मैं आप लोग को 100% एक्यूरेसी सिग्नल मैं प्रोवाइड करता हूं डेली बेसिस में, और ओटीसी मार्केट में भी मैं सिग्नल प्रोवाइड करता हूं, ठीक है। और जो जो अकाउंट क्रिएट की हो मुझे मैसेज कर देना, सभी को आज मैं ऐड कर दूंगा। और देखो मैं जब बोलता हूँ कि भाई मुझे मैसेज करो तभी आप मैसेज कर दिया करो, क्योंकि मैं फ्री होके बोलता हूँ उस टाइम मैं ऐड कर देता हूँ। जब मैं ऑनलाइन नहीं रहता हूँ आप मैसेज कर देते हो तो मतलब ऐसे 2-3 हज़ार लोगों का मैसेज इधर उधर ऊपर नीचे हो जाता है, तो आपका मैसेज गायब हो जाता है, समझ रहे हैं ना। एटलीस्ट रिमाइंडर देते रहना। और New trader अगर भी अब भी आप मतलब एक्ट कर रहे हो, उनके जैसा एक्ट कर रहे हो, देन खुद को चेंज करो, डेफिनेटली आप भी ग्रो करोगे। किसी को देख के इन्फ्लुएंस होना छोड़ दो, खुद से साइकोलॉजी एक प्रॉपर माइंडसेट करो, उसके हिसाब से आप ट्रेड करोगे, डेफिनेटली आप भी मतलब एक सक्सेसफुल trader बन पाओगे, ठीक है। मिलते हैं कल एक और इंटरेस्टिंग वीडियो पे। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा सबसे पहले जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगा। और लाइक भी कर देना, जैसे कल के वीडियो को मैंने 250 टारगेट रखा था, 300 टारगेट क्रॉस हो, मतलब, हो चुका है, तो आज के टारगेट में रखता हूँ 300 लाइक का, होपफुली आप लोग कर ही दोगे। और मिलते हैं कल और एक इंटरेस्टिंग वीडियो पे। Bye bye.